नमस्कार दोस्तों, Target High में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों एनएचएम के तहत एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। इसमें lab technician, staff nurse, pharmacist साथ में अदर कई पोस्ट के लिए ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। भर्ती विज्ञापन एनएचएम के तहत है, आपको संविदा बेसिस पे इसमें पोस्टिंग मिलने वाली है। और दोस्तों अलग अलग प्रोग्राम के तहत आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। साथ में दोस्तों नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा। वहां से दोस्तों आप इजी तरीके से ज्वाइन होकर नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन फॉर्मेट आप डाउनलोड कर पाएंगे। इसमें दोस्तों आपको ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा, जिसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्मेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो अभी ज्वाइन कर लें हमारे Telegram channel को, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है। दोस्तों बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की और सबसे पहले दोस्तों देख लेते हैं भर्ती विज्ञापन कहाँ से पब्लिश किया गया है। तो देख सकते हैं नोटिफिकेशन में district health society Coimbatore district से दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। Health and family welfare department Tamil Nadu से दोस्तों भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है एनएचएम के तहत। और आपको इसमें संविदा बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। ऑफलाइन के माध्यम से आपको आवेदन करना है, जिसके लिए आपको समय बताया गया है बीस तीन दो हज़ार चौबीस, बीस मार्च तक दोस्तों आपको आवेदन करने के लिए समय दिया जा रहा है। डीएचएस ऑफिस में आपको अपना आवेदन सेंड करना होगा। बात कर लेते हैं पोस्ट की, तो देख सकते हैं अलग अलग ये प्रोग्राम के तहत आपका इसमें पोस्टिंग होने वाला है। आयुष डॉक्टर के लिए है, जिसमें एक पोस्ट है। आपके पास क्वालिफिकेशन में डिग्री कंप्लीट होना चाहिए रिलेटेड फील्ड में, बी एस एम एस का कोर्स आपका कंप्लीट है दोस्तों, तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। फोर्टी ईयर्स आपको सॉरी फोर्टी थाउजेंड आपको इसमें सैलरी दी जाएगी। और दोस्तों इसमें सेकंड नंबर पे देख सकते हैं डिस्पेंसर के लिए, जो कि ये pharmacist के लिए पोस्ट रहेगा। और टोटल एक ही पोस्ट है, इसमें फार्मेसी वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे जिनके पास डिप्लोमा है फार्मेसी में। पंद्रह हज़ार रुपये फिक्स आपकी सैलरी रहने वाली है। और दोस्तों सेकेंड नंबर पे देख सकते हैं national rural health mission NRHM के तहत दोस्तों इसमें पोस्ट शामिल किया गया है, मेडिकल ऑफिसर के लिए है। सेम आपसे इसमें क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, बी एस एम एस का कोर्स आपका कंप्लीट होना चाहिए। और इसमें आयुष यूनानी वाले कैंडिडेट के लिए भी है और इसमें बी यू एम एस वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। थर्टी फोर थाउजेंड सैलरी है। और दोस्तों देख सकते हैं pharmacist के लिए और भी पोस्ट इसमें शामिल किया गया है, एक ही पोस्ट है। इसमें सेम आपके पास फार्मेसी कंप्लीट होना चाहिए डिप्लोमा। और सैलरी दोस्तों इसमें पर डे के हिसाब से आपको दिया जाएगा, सात सौ पचास रुपये फिक्स आपकी इसमें सैलरी रहेगी पर डे के हिसाब से। और फोर्थ नंबर पे देख सकते हैं मल्टीपर्पज़ वर्कर के लिए है और इसमें टोटल नौ पोस्ट शामिल है। और आठवीं पास वाले कैंडिडेट दोस्तों इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ में आपके पास नॉलेज होना ज़रूरी है, तमिल भाषा का दोस्तों आपको ज्ञान होना चाहिए, आपका लिखना और पढ़ना आना ज़रूरी है इसमें। और सैलरी सेम आपको पर डे के हिसाब से दिया जाएगा, तीन सौ रुपये आपकी सैलरी पर डे के हिसाब से इसमें रहने वाली है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसमें नेशनल आयुष मिशन वाले प्रोग्राम के तहत कौन कौन से पोस्ट है, तो डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर के लिए इसमें पोस्ट है, जिसमें B A M S, B U M S, B H M S वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। थर्टी थाउजेंड आपकी सैलरी रहेगी। एक ही पोस्ट इसमें शामिल किया गया है। डाटा असिस्टेंट के लिए भी दोस्तों इसमें पोस्ट है। B C A, B B A वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों इसमें Lab Technician के लिए, तो टोटल इसमें एक पोस्ट है और इसमें labour medical health clinic programme के तहत आपका इसमें पोस्टिंग होगा। बात कर लेते हैं इसमें दोस्तों क्वालिफिकेशन की, तो आपके पास ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है और इसमें आपसे डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्स भी कंप्लीट आपका होना चाहिए। Certificate in medical laboratory technology, दोस्तों आपके पास लेबोरेटरी टेक्नीशियन का सर्टिफिकेट कंप्लीट है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। और इसमें देख सकते हैं mlhp के लिए दोस्तों पोस्ट शामिल किया गया है। मिड लेवल हेल्थ प्रोवाइडर के लिए टोटल इसमें छः पोस्ट है, जिसमें जीएनएम और बीएससी नर्सिंग वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। अठारह हज़ार रुपये सैलरी है। फिफ्टी ईयर्स आपको इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। दोस्तों Staff Nurse के लिए और भी पोस्ट इसमें शामिल किया गया है, आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। नेक्स्ट हम इसमें बात कर लेते हैं फिजियोथेरेपिस्ट के लिए, तो बीपीटी वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। तेरह हज़ार रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। इक्कीस से पैंतीस वर्ष आपको इसमें एज लिमिट दिया गया है। और मेडिकल ऑफिसर के लिए और भी पोस्ट है एम बी बी एस वाले कैंडिडेट के लिए। नेक्स्ट इसमें हम बात कर लेते हैं Staff Nurse के लिए, तो इसमें छः पोस्ट है और जीएनएम और बीएससी नर्सिंग वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। साथ में आपका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है नर्सिंग काउंसिल में और सेम स्टेट में दोस्तों आपका ये रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अठारह हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी। फिफ्टी ईयर्स आपको इसमें एज लिमिट दिया गया है। नेक्स्ट दोस्तों इसमें हम बात कर लेते हैं डेंटल सर्जन के लिए, तो आपके पास बीडीएस कंप्लीट होना चाहिए और तमिलनाडु डेंटल काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना भी ज़रूरी है। प्लस आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सैलरी इसमें थर्टी फोर थाउजेंड आपको दिया जाएगा और थर्टी फाइव ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। दोस्तों डेंटल असिस्टेंट के लिए भी इसमें पोस्ट शामिल किया गया है। आपके पास रिलेटेड फील्ड में डिग्री डिप्लोमा और वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टोटल तीन पोस्ट इसमें शामिल किया गया है। तेरह हज़ार आठ सौ रुपये सैलरी दी जाएगी। और दोस्तों इसमें अगला जो पोस्ट है आइडियोलॉजिस्ट के लिए आप रिलेटेड फील्ड में डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। एक ही पोस्ट इसमें शामिल किया गया है। ट्वेंटी थ्री थाउजेंड आपको सैलरी दी जाएगी और थर्टी फाइव ईयर्स दोस्तों इसमें एज लिमिट दिया गया है। दोस्तों इसमें हम बात कर लेते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। तो ऑफलाइन के माध्यम से आपको इसमें आवेदन करना होगा। आपको इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म दिया जा रहा है। एप्लीकेशन फॉर्म दोस्तों आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है।
इस वेबसाइट के माध्यम से दोस्तों आप ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन फॉर्म इजी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप हमारे Telegram channel से भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन होके इजी तरीके से दोस्तों नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे सबमिट करना है। तो इसके लिए आपको बताया गया है आपको ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा। आप डायरेक्टली इसके ऑफिस या स्पीड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन जमा कर पाएंगे। ये आपको ऑप्शन दे दिया गया है, आप इसके ऑफिस या पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन जमा कर पाएंगे। और एड्रेस की बात करें तो ये आपको एड्रेस बताया गया है, deputy director health service, district health society. ये दोस्तों पूरा आपका एड्रेस है। इस एड्रेस पे आपको अपना आवेदन जमा करना होगा। और मैं आपको बता चुका हूँ कब तक आपको समय दिया जा रहा है। 20 मार्च इसका लास्ट डेट है, तो इसके लास्ट डेट से पहले आप इसमें आवेदन कर दें। आपको ऑफलाइन के माध्यम से ही आवेदन करना है। साथ में आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ और क्या-क्या डॉक्यूमेंट उसमें सबमिट करना है, इसके लिए भी ये आपको बता दिया गया है। ये सारे डॉक्यूमेंट आपको बताया गया है। आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ, अपना एक फ़ोटो उसमें अटैच करना, साथ में सर्टिफिकेट, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, जितने भी इसमें आपका सर्टिफिकेट है जिस पे इस पे आप अप्लाई करोगे वो सारे डिग्री डिप्लोमा आपको अटैच करना होगा। और कॉपी ऑफ रेसिडेंस प्रूफ, जिसमें फैमिली कार्ड, आधार कार्ड, इनमें से कोई भी एक आपको इसमें अपना आईडी कार्ड अटैच करना होगा। और सारे डॉक्यूमेंट दोस्तों आपको फ़ोटोकॉपी करके ही अटैच करना है, जिसमें आपको सेल्फ अटेस्टेड करना ज़रूरी है। विदाउट सेल्फ अटेस्टेड अगर आप वहाँ पे जमा करते हैं तो आपका ये फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो सभी डॉक्यूमेंट में आपको सेल्फ अटेस्टेड करना ज़रूरी है। दोस्तों ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा हमारे Telegram channel से, या फिर आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और देख सकते हैं 20 मार्च इसका लास्ट डेट है। आप इसमें आवेदन कर दें यदि आप एलिजिबल हैं। आपको संविदा बेसिस पे ही इसमें पोस्टिंग दी जाएगी। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.